दिल्ली में मौझूद है केंद्रिय मंत्री और जारखन के पूरो मुख्यमंती और जुन मुंडा जी जो नतीजे सामने आ रहे हैं उन पर बात करते हैं मुंडा साब जो स्थीती बनी हुई है बीजेपी पिछड रही है लगातार जो जेमें कॉंग्रेस और आर्जेटी का गढ़ना हुई होगी गिंती हुई होगी और इसमें नतीजे पर पहुंचना उचित नहीं है बारा बज़े के बाद देखा जाएगा कि क्या ट्रेंड है तो इसके बाद मुझे ऐसा लगता है कि भारते जनता पार्टी जो बहुत क्लोज कॉंटेस्ट में अपनी जगा बना से बातचीत करके सरकार बनाएं कि हमारे साहजोगी दल के रूप में आज सुने बरसों तक हमारे साथ काम किया इस बार चुनाओ अलग से लड़ रहे हैं तो वह तो हमेसा खुला हुआ है यह अलग बात है कि पिछला चुनाओ मतलब यह जो चुनाओ हुआ उसमें वह बिलक को देश का भला चाहते हैं वह सारे लोग भारती जनता पार्टी के लिए स्वागत है इस द्रिश्टी से संगठन जरूर ने डए लेगी कि आगे हमें क्या करना है नहीं करना है लेकिन अभी आपको हमको सबको इंतजार है इस बात का लेकिन मुंडा जी सर्यूर आए आपक यह बाद का समय है और निसीत रूप से पार्टी इन सारे चीजों पर आकलन करेगी जब परिणाम पूरी तोर से आ जाएगी आपका भी ज्यादा इस्तेमाल नहीं किया गया कैम्पेइन के दुरान तो क्या वजह रही कि और कॉन्फिडेंस था बीजेपी में कि पार्टी न रहा लोगों का आत्मियता बहुत अधिक भारती जन्ता पार्टी के प्रति देखा उमीद के मुताबिक है यहां का आपको लग रहा है कि जादा उमीद तीया कम उमीद उससे जादा रहे हैं तो देखे ऐसा है कि हम तो चाहते हैं कि फिर से हमारी सरकार बढ़े और उस दृ उसमें यह कहना बड़ा मुश्किल है कि उनको इतनी बढ़त है तो वो बहुमत के तरफ है या हम बहुत पीछे है यह कहना इस समय उस इतने है क्योंकि यह दो बजे के बाद आप यह बात पूछ सकते हैं और दो बजे के बाद यह बाते आ सकती है कि वास्ताव में जब 15 रा अब क्लोज कंटेस्ट में मैंने कहा ना कि परिणाम क्या आएगा यह दो बजे के बाद ही मोटा मोटी ट्रेंड पता चलेगा तो अब आने दीजे समय आने दीजे अभी बहुत समय बाकी है आज सु अगर साथ मिलके लड़ती चुनाव साथ रखते अपने पार्टी के नेत पार्टी बैठेगी तो चींता करेगे कि निर्णाय के अंसार क्या अनुकूल प्रतिकूल प्रभाव चुनाव में पड़ा अगर वहां पर आजसु साथ आती है अगर जरूरत पढ़ती है उनकी यह कहा जा रहा है कि वहां मुख्यमंत्री बदलने की बात हो सकते हैं और अर समय तो मैं काम कर रहा हूं और हमारे काम पर फोकस है पूरे देश में आदिवासियों के बीच में काम करने का मौका मिल रहा है तो मैं अभी इसी पर अपना जादे फोकस कर रहा हूं और इसी फोकस के आधार पर मैं समझता हूं कि देश के जनजातिये छेतरों को समझने का म बित्रन के अस्तर पर देखा जाता है जहाँ तक मेरे परसनल के बारे में आप पूछेंगे परसनल ओपिनियन आप पूछेंगे तो मैं कहूंगा कि मैं जिसकाम पर अभी लगा हूँ उसमें बहूँ सारे ऐसी एसे प्राथमिक्ता हमने टेक जिसको हम चाहते जलिए अशोग क अर्जुन मुंडा से अशोक सिंगल बात कर रहे हैं